हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं, पॉजिटिव हैं, अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे हैं, अपने से ढेर सारा प्यार कर रहे हैं। तो गाइस आप सभी का welcome है Lovers Tarot Guidance में। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मैं आप लोगों के लिए आज tarot कार्ड रीडिंग लेके आई हूँ और आज की रीडिंग का टॉपिक है आपके क्रश के क्या करंट एनर्जीज हैं, क्या current feelings हैं, क्या सोच रहे हैं वो देर रात आपको लेकर, आपके बारे में हम ये देखने वाले हैं। ठीक है, तो गाइस अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि जब कभी मैं क्रश पे रीडिंग डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा रीडिंग को। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके क्रश क्या सोच रहे हैं आपको लेकर, क्या चल रहा है उनके दिल दिमाग में आपके लिए। यूनिवर्स divine एंजल्स गाइड कीजिए मेरे व्यूअर्स के क्रश के दिल दिमाग में क्या चल रहा है मेरे व्यूअर्स को लेकर। कंप्लीशन। तो गाइस काफी लोग मुझसे कह रहे थे पर्सनल रीडिंग के लिए, तो मैं आप लोगों को बता दूं मैं अभी पर्सनल रीडिंग नहीं दे रही हूं, तो फ्रॉड से बच के रहिए। अगर कोई मेरे नाम से या चैनल के नाम से आपको कमेंट में रिप्लाई करता है पर्सनल रीडिंग के रिगार्डिंग या फॉलो या कुछ कर के रिगार्डिंग, तो आप उन लोगों से बच के रहिएगा। ठीक है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर है कंप्लीशन का कार्ड, यहाँ पर है सॉरो, यहाँ पर है मोमेंट टू मोमेंट, ओके, यहाँ पर है the lovers, wow, ठीक है, यहाँ पर है the dream, bottom से देख लेते हैं माइंड। हम्म तो मुझे यहाँ पर the lovers के कार्ड से दिख रहा है कि आप और आपके क्रश एक दूसरे के के लवर हो, यानी कि twinflame हो सकते हैं कुछ लोग अपने क्रश के साथ, या फिर soulmate जर्नी में हो सकते हो। देखो आप आप ना बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन, अट्रैक्शन अपने क्रश की तरफ फील करते हो और एट the same time आपके क्रश भी वैसा ही फील करते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, आपको ऐसा लगेगा कि ये मेरी फीलिंग्स हैं, ऐसा मैं सोच रही हूँ तो, या मैं सोच रहा हूँ, तो ऐसा होता है ना कि कई बार आप लोग फीलिंग्स को मिरर कर रहे होते हो, एक जैसा ही सोच रहे होते हो। ठीक है, तो यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि आप भी अपने क्रश को बहुत ज्यादा इंटेंसली पसंद करते हो और ये भी इंटेंसली आपको पसंद करते हैं। ठीक है, सिक्स नंबर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। आप दोनों मुझे स्पिरिचुअली कनेक्टेड दिखते हो, यानी कि एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है आप दोनों का, पास्ट लाइफ कनेक्शन है आप लोगों का, जिस वजह से आप इनके बारे में इतना सोचते हो या इतना फील करते हो, ऐसा फील करते हो ना, कि ऐसा फील आप किसी और के लिए नहीं करते, और एज सेम आपके क्रश भी आपके लिए वैसा ही फील करते हैं जैसा आप फील करते हो। मतलब दोनों एक ही जैसा आप लोग फील करते हो, क्योंकि आप लोग का यहाँ पर पास्ट लाइफ कनेक्शन मुझे दिख रहा है, ठीक है। और मुझे यहाँ पर दिख रहा है आपके क्रश बहुत ज्यादा ड्रीम में आपको देखते हैं, या फिर आप भी हो सकता है इनको ड्रीम में देखते रहते हो बहुत ज्यादा। और हो सकता है आप लोगों की बातें बहुत होती हों अपने क्रश के साथ, या फिर आप बात करना चाहते हो, और सेम उनकी फीलिंग्स भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ, ठीक है। देखो आपकी इंटेंशन मुझे यहाँ पर साफ साफ दिख रही है, आप चाहते हो ये आपकी तरफ बढ़े और आपको एक प्रपोजल दें, कमिटमेंट दें, ठीक है। और एट the same time आपके क्रश भी ऐसा सोचते हैं, पर क्या है ना, कुछ सौरो, क्योंकि यहाँ पर सौरो का कार्ड है, कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ टेंशन्स है इनकी लाइफ में, ऐसा मैं देख रही हूँ। अब ये क्यों है हम क्लियरफाई करके भी देखेंगे, किस वजह से इतने टेंशन है, किस वजह से परेशान रहते हैं ये, इतना सौरो का कार्ड है, पर डेफिनेटली कंप्लीट होना तो चाहते हैं आपके साथ। आप ही इनके माइंड में चलते रहते हो, बहुत ज्यादा चलते हो आप इनके माइंड में, वो एनर्जीज मैं देख रही हूँ, ठीक है। तो चलिए क्लियरफाई करके भी देखते हैं कार्ड्स को, क्या एनर्जीज निकल के आती है आपके क्रश की। पॉजिटिव रहिएगा। तो देखते हैं क्या एनर्जीज यहाँ पर निकल के आती है। ओके, चलो यूनिवर्स divine एंजल्स गाइड कीजिए। यहाँ पर कंप्लीशन का कार्ड क्यों है, पेज ऑफ कप्स, और यहाँ पर है टू ऑफ कप्स। तो गाइस मुझे यहाँ पर, और बॉटम से देख लेते हैं, बॉटम से है क्वीन ऑफ सोर्ड्स। देखो आपके क्रश और आप, यहाँ पर लवर्स का कार्ड, टू ऑफ कप्स का कार्ड क्या इंडिकेट करता है। देखो लवर्स का कार्ड ऐसे ही नहीं निकलता, और टू ऑफ कप्स का भी कार्ड साथ में निकला है, तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि बहुत स्ट्रांग फीलिंग्स है दोनों की मन में एक दूसरे के लिए। आपके मन में तो है पर उनके मन में भी है, ठीक है। हो सकता है कि वो उस हिसाब से जाहिर करते हैं या नहीं करते हैं, I don't know, but यहाँ पर फीलिंग्स मुझे म्यूचुअल दिख रही है एक दूसरे के लिए। देखो ये भी आपके साथ आपको कप ऑफ love देना चाहते हैं, यानी कि प्रपोज करना चाहते हैं, आप भी चाहते हो, पर बहुत ज्यादा फीलिंग्स मैं देख रही हूँ यहाँ पर। कंप्लीट होना चाहते हो आप दोनों, पर ऐसा हो नहीं रहा है, ठीक है। और वो क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर सौरों का कार्ड है, कुछ प्रॉब्लम्स तो हैं, फीलिंग्स हैं, पर यहाँ पर अगर वो आपको प्रपोज इतनी फीलिंग्स होने के बाद भी नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर निकला है सौरों का कार्ड, इस वजह से आपको वो प्रपोज नहीं कर रहे हैं, या फिर आपकी लाइफ में नहीं आ रहे हैं, या फिर आपको एक्सप्रेस नहीं करते हैं, ठीक है। अब वो क्यों, अभी हम कार्ड्स में देख लेते हैं। यूनिवर्स divine एंजल्स, यहाँ पर सौरों का कार्ड क्यों है, क्यों इनके क्रश सौरो फील करते हैं, बताइए।
ओके, क्यों सॉरो फील करते हैं? ओके, बॉटम से है थ्री ऑफ कप्स। देखो गाइस, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस मुझे यहाँ पर इनके zodiac साइन दिख रहे हैं, यानी कि कर्क, वृश्चिक, मीन राशि मुझे यहाँ पर दिख रही है। यहाँ पर मुझे दिख रही है टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन, यानी कि वृषभ, कन्या, मकर राशि भी मुझे दिख रही है। देखो इनको ऐसा लगता है ना आपके पास ऑप्शंस बहुत हैं। आप हो सकता है इनको ऐसा फील होता है कि आप किसी और के साथ कनेक्टेड हो, और या फिर हो सकता है कुछ लोग आप लोग हो भी किसी और के साथ कनेक्टेड, किसी के साथ रिलेशनशिप में हो या किसी और के साथ मैरिड हो, कुछ ना कुछ तो यहाँ पर है। इनको फील होता है कि आपके लिए, मतलब आप सिंगल तो नहीं हो। लो फिर से अगेन लवर्स, आप लवर्स लवर्स आप देख रहे हो, टू ऑफ कप्स, तो प्यार आप डिनाई नहीं कर सकते कि इनके मन में प्यार नहीं है, आपके मन में तो है। फीलिंग्स, लाइकिंग, love, वही सेम एट is मुझे इनके मन में भी दिख रहा है, ठीक है। पर यहाँ पर क्योंकि थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है तो यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है, या तो आपके क्रश किसी और के साथ, देखो आप भी हो सकते हो, या फिर आपकी फीलिंग निकल के आई है, या फिर आपके क्रश किसी और के साथ मैरिड है, ऐसा भी मुझे दिख रहा है, या फिर ऑलरेडी आपके क्रश किसी के साथ कनेक्शन में है, रिलेशनशिप में है, जहां पर ये खुश नहीं है, सॉरो फील कर रहे हैं, प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, या फिर इनकी फैमिली इतनी आ, हो सकता है फैमिली की कोई दिक्कत है, फैमिली थोड़ा ऑर्थोडॉक्स हो सकती है, या फिर थोड़ा ऐसा फील मुझे हो रहा है कि यहाँ पर किसी तीसरे इंसान की वजह से ये आपको अप्रोच नहीं करते हैं। फीलिंग्स हैं, सेम म्यूचुअल फीलिंग्स हैं, सब कुछ है, प्यार भी है, दिल में फीलिंग्स भी है, पर अप्रोच नहीं करने का कारण यहाँ पर मुझे साफ साफ कोई तीसरा व्यक्ति दिख रहा है, तीसरा थर्ड पर्सन दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर मुझे कप ऑफ love देना चाहते हैं और इतना फीलिंग्स है, lovers lovers, two of cups, तो क्या इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। मैं स्ट्रांगली यहाँ पर देख रही हूँ कि आपके जो क्रश है ना, यहाँ पर किसी तीसरी सिचुएशन में फंसे हैं। बॉटम से है एट ऑफ सोर्ड्स, तो डेफिनेटली ये किसी थर्ड सिचुएशन में फंसे हुए मुझे दिख रहे हैं। अभी थर्ड सिचुएशन कोई भी हो सकती है, ठीक है, कोई थर्ड पार्टी हो सकती है इनकी लाइफ में, या फिर फैमिली का कुछ मैटर हो सकता है, इसी वजह से ये अप्रोच नहीं करते हैं आपको। ओके, I hope आप लोग को क्लियर हो गया होगा, वो इतना फीलिंग्स हैं तो अप्रोच क्यों नहीं कर रहे हैं। यूनिवर्स divine एंजल्स, यहाँ पर मोमेंट टू मोमेंट का कार्ड क्यों है, गाइड कीजिए। The hangman, देखा इनकी सिचुएशन हैंग है, इसी वजह से ये आपकी तरफ नहीं बढ़ते हैं। बढ़ना तो चाहते हैं पर बढ़ते नहीं है। आपके क्रश आपसे एज में छोटे हो सकते हैं या फिर बहुत बड़े हो सकते हैं, एज डिफरेंसेस मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं।
ठीक है। और मुझे यहाँ पर दिख रहा है सिचुएशन इनकी थोड़ी हैंग है, इसी वजह से ये आपको प्रपोजल नहीं देते, कमिटमेंट नहीं देते, आपकी तरफ बढ़ते नहीं है। यहाँ पर प्रॉब्लम्स मुझे दिख रही है इनकी लाइफ में किसी थर्ड पर्सन की वजह से। अब ये थर्ड पर्सन कोई भी हो सकता है इनकी लाइफ में, थर्ड पार्टी हो सकती है, कोई भी, ठीक है, फैमिली हो सकती है। तो ये स्ट्रांगली मैं देख रही हूँ। यूनिवर्स divine एंजल्स, यहाँ पर the lovers का कार्ड क्यों है? गाइड कीजिए यूनिवर्स, यहाँ पर the lovers का कार्ड क्यों है? नाइन ऑफ वॉन्ड्स, हम्म देखो दूर दूर से स्टॉक करना, दूर दूर से आप पे नजरें रखना, the devil, oh my god, the lovers के कार्ड को the devil ने क्लेरिफाई किया है। तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है, देखो या तो ये किसी और के चुंगुल में फंसे हुए हैं ऐसा दिख रहा है, या फिर मुझे दिख रहा है कि बहुत ज्यादा ऑब्सेस्ड है आपको लेकर, दूर दूर से अप्रोच करना, दूर दूर से देखना, दूर दूर से स्टॉक करना सोशल मीडिया के थ्रू या सामने से, और एक्सप्रेस नहीं करना, या लिटरली मुझे दिख रहा है कि ये एक्सप्रेस नहीं करते, ठीक है, वो एनर्जीज भी मैं देख रही हूँ। पर हाँ, चाहते हैं बहुत कुछ, पर वो चाहते ही हैं, वो एक्शन में नहीं दिख रहा है यहाँ पर, बस फीलिंग्स ही दिख रही हैं, सोचते ही हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं the dream का कार्ड यहाँ पर क्यों है। यूनिवर्स गाइड कीजिए, यहाँ पर the dream का कार्ड क्यों है। टेन ऑफ पेंटिकल्स, तो मुझे यहाँ पर अबंडेंस फील करते हैं, बहुत ज्यादा इनके मन में सपने हैं, आपके लिए सपने देखते हैं। आपको नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। देखो जो इनकी लाइफ है ना वो स्टक है, कहीं ना कहीं आप में स्टक है, आपकी तरफ बढ़ना भी चाहते हैं, आपसे अबंडेंस फील करते हैं हमेशा, बस रात को आप ही के सपने इनको दिखते हैं। इवन इनके साथ क्या होता है ना कि ये दिन में भी आपको ही देख रहे होते हैं, कुछ वो एनर्जीज मुझे दिख रही है, मतलब आंख बंद करें तो आप ही का फेस आना, नजर आना, आप ही पे फोकस होना, आप ही का ध्यान आना, आप ही से बात करना, कुछ वही वो एनर्जीज मुझे दिख रही है। और मैं आप लोग को एक बात बता दूं, जरूरी नहीं है ये सारी चीजें आपसे रेजोनेट करें, क्योंकि ये कलेक्टिव लेवल पे है। हो सकता है किसी और से हंड्रेड परसेंट रेजोनेट हो जाए, आपसे जितना होना आप उसे रखिएगा, ठीक है। यूनिवर्स divine एंजल्स गाइड कीजिए, यहाँ पर माइंड का कार्ड क्यों है, माइंड का कार्ड यहाँ पर क्यों है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स, हम्म यहाँ पर है the chariot, देख रहे हो, सुकून नहीं है, काम में भी मन नहीं है, करियर में मन नहीं है, कहीं भी मन नहीं है इनका। आपकी तरफ बढ़ना, आपकी तरफ आना, चीजें सही करना, आपसे आ, अपनी दिल की बातें कहना, वो सब दिख रहा है मुझे इनकी तरफ से। स्ट्रांगली मैं ये चीजें देख पा रही हूँ, क्योंकि the chariot का कार्ड है। मुझे यहाँ पर इनके दिमाग में बस आप ही की तरफ बढ़ने के ना ख्याल आते रहते हैं, वो चीजें दिख रही हैं। बहुत ज्यादा ख्याल आते हैं इनके दिमाग में आपको लेकर, आपके लिए, आपके बारे में सोचना, मतलब सोचने से ना खुद को रोक नहीं पाते हैं, क्योंकि फीलिंग्स और जो थॉट्स होता है होते हैं ना, उसको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। तो वो चीजें मुझे यहाँ पर दिख रही है बेसिकली आपके क्रश की, ठीक है। तो यस गाइस, ये ये थी आज आप लोगों की क्रश की रीडिंग। रीडिंग पसंद आए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि जब कभी मैं रीडिंग डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। Bye, thanks for watching, take care guys.